प्रेस उसरी सु little bear फ्रेस दिए तो आप कहोगे जब सब कुछ भगवान कर ले तो भगवान भक्ती करने की पेरना क्यूं नहीं दे रहे पापई पाप करने की पेरना क्यूं दे रहे अरे नककटा समझने में बुद्धी लगाओ भगवान ने कर्म करने का परम सुतंत्र जीव को छोड़ रखा कि कर्म अपने हिसाब से करो कई लोग कहते महराज जो भागई में लिखा होगा वो होगा भाईया भाग पीछे चलता है कर्म आगे भाग में तीनों चीजे मात्र लिखी है जनम विवा है मरन गल सोई जैहीं बीदी लिखा सो तैहीं बीदी होई वो स्वाबी जी ने सिर्फ तीन चीजें भाग में लिखी हुई है क्या जनम विवा है और मरन बाकी तो जीव को खुद करना पड़ता है किसको करना पड़ता है जीव को जीव मतलब हम आप हम आप हैं जीवात्मा भगवान हैं परमात्मा तो हम आपको ही कर्म करना पड़ेगा पर आपको होगे महराज एक जगे चोपाई कहती है कि सबही नचाबत राम गुसाई बंधो कीट मरकट कीनाई सबको राम जी नचारे तो हमें भी राम जी नचारे जैसे एक बार असोक नगर के चंगी लाल को मडर के केस में पकड़ा गया मडर में 302 में तो इसने मडर तो किया था तो जज के बारे में इसने पता किया कि जज साहब रामाड के बड़े प्रेमी है अगर हम एक दो चोपाई याद कर लें रामाड की तो सायद जज साहब फासीना दे के सिर्फ सजा में ही निकाल दे तो इसने एक दो चोपाई सीखी अदालत में पहुँचा तो जज साहब ने पूँचा को तुमने कतल किया तो इसने हाँ जोड कर कहा कि स्रीमान परवार है राम जी ने पेरना दी के कतल कर दो सो हमने कर दिया पर हमारी इसमें कोई थराई नहीं है बोले क्यों बोले जब गोश्वामी जी लिकर है सवईन चावत या तो गोश्वामी जी जूटे हैं आप मानते हो कि रामाड होती के नहीं तो जज ने कहा होती तो है उले रामाड पर भरोसा है बोले पूरा है तो बोले पर इससे सिद्ध हो गया कि कतल हमने नहीं किया राम जी ने करवाया लेकिन जज साहब भी असोकई नगर के थे तार वाले हनमाण जी के भक था उन्होंने कलम उठाई और उन्होंने फैसला सुनाया कि इस कैदी को आज ही फासी दी जाए तो कैदी घबडाया कि क्यों दी जाए जब हमने किया ही नहीं है प्रभू ने पेरनादी तब हुआ है जज साहब बोले जिन राम जी ने तुम्हें पेरनादी के कतल कर दो वही राम जी अभी अभी हमको बोले कि इसे फासी पे लटका दो तो बोलो सीता राम इससे यह सिद्ध होता है कि सबको भगवान नचा रहे यह तै है पर करम का अधिकारी जीवात्मा स्वयम है कौन है पर आप कहोगे भगवान क्यों नहीं भजन करने के लिए पेरना देते भगवान पांच बार घंटी बजाते हैं कितनी बार पांच बार सुनिये बहुत नई बात है भगवान पहली घंटी बजाएंगे तो तुम्हारी आखों की रोसनी गाया चस्मा लगने लगता है तो समझ जाईए भगवान कह रहे है माला जपो लेकन आदमी इतना चतर है कि उस घंटी को इगनौर करके तुरंत बढ या मोटा चस्मा लगा के आ जाता है लेंस डलवा कर बोले प्रभू हूँ और जो है पहले तो कम दिखाई पड़ता था अब चस्मा की कृपा से एकदम छोटा भी बढ़का दिखाई पड़ रहा है भगवान कहते कोई बात नहीं भगवान दूसरी घंटी बजाते तो बाल सफेद कर देतीет लेकन इनसान इतना चतुरह के गोधरेज डाई लगागे करिया हो जाता बोले भगवान पहले तो कम करिया थे अब भयंकर करिया है भगवान कहते ठीक है भई अब भी भजनना करो तो कोई बात नहीं भगवान तीसरी घंटी बजाते कन्वा से सुनाई नह पड़ता फिर पिर क्या इंसान इतना चतुर है कि एरफोन मसीन ले आता कान में लगाकर भगवान से कहता पहले तो केबल घरवाई की गाली सुनती थे अब तो पड़ोसन की आबाज भी आ रही है भगवान कहते ठीक है अब भी भजन नहीं कर रहा है तो चलेगा भगवान चोथी घंटी बजाते कमर को टेड़ा कर देते हड़ी तूट टेड़ी हो जा ले भाई जो है अब तो भजन कर लेकिन इंसान प्लास्टिक सरजरी करवा कर पट्टा बांध कर उटकी भाती खड़ा हो जाता अब भी हम भजन करने बाले फिर पांचमी बार भगवान घंटी नहीं घंटा बजाते है अब बहुत हो गया बाजाओ हमाईरा पास में